हेलो इवड़ों स्वागत थे आप सभी कब फिर से एक नए वीडियो में तो गाइस आज की वीडियो में हम आइब्रोस के बारे में सब को सीखेंगे कि गाइस हमें आइब्रोस का सेप कैसे देना है और फेस के अनुशार यानि हमेरे चेहरे के अनुशार हमें कौन सा आइब्रोस बनाना है गाइस और हम आइब्रोस को फील करना शीखेंगे ठीक तो गाइस सबसे पहले हम आइब्रोस को सेप को देख लेते हैं कि कौन कौन सा कि ब्लभ यह कर aos और जाता है यह आड्म स्था है और निल्कुल होता है और य हैशे है उपस्लाइब सब्सक्राइब da हमारा यह नीचे मूड़ जाता है एंड यह हमारा लो आर्च है जो कि यह लो हलका सा जैसे हमारा आर्च ज्यादा उठा हुआ तो इसको हम हाई आर्च बोलते हैं और यह हमारा थोड़ डाउन है तो इसको हम लो आर्च बोलते हैं तो यह आइब्रोज यहां पर आर्च के हलका आइबरोज बनवाएंगे तो हमारा face बिलकूल अच्छा look देगा यानि perfect look आएगा तो guys अगर आपका face goal है यानि चहरा आपका goal है तो आपकी जो chicks bones होगे guys वो चोड़े होंगे ठीक है तो guys round face पे arch वाला यह guys यह arch से बहुत ही अच्छा दिखता है आप हाई आर्च भी रख सकते हैं इससे आपकी जो आइब्रो होगी गाईज वो सौफ और कर्ब नजर आएगी इससे आपका गाईज जो चेहरे होगा वो बिल्कुल फेस जो होगा वो लंबा दिखेगा गाईज ठीक है तो आपकी जो राउंड जब भी आपका राउंड फेस है तो आप राउंड सेफ भी आईब्रो सबनाओ ठीक है और बात करते हैं इस ट्रीड सेफ की बिल्कुल सीधी होती है तो अगर आपका चहरा गोल है गाईज बिल्कुल लंबा है राउंड में ऐसे तो आप गाईज इस्ट्टेट से बन मा सकते हैं अगा एससे कि बात करते ह चाहरे पिक पीस चेहरे पर अच्छा लगता है तो आर्च भी बनवा सकती है इस आर्च सेप और एससे दोनों को भी बन्वा सकती है और हमारा लो आर्च ओविल सेप यानि ओवल säप चाहरे के अकार पे हम लो आर्च बन्वाते हैं तो White ये था हमारा सेप और की से पर कॉनसा हमें बनवाना है आपको पता हो गया होगा। तो GUYS अब हम देखते हैं कुण यो मारे में फैरौ कान हूं हमारे करन ही हमारे में मिडल पॉर इंड हम स्टॉरम जया कशे का ऍप सब्स 551 शबतना का यहां से हम एक इता इता स्ब्स 502 से थिγοर अर्यंड है अब हम इसको डाउन में ऐसे लाइन को डौ करते हैं तो जब भी आइब्रूस का सेप दीजिएगा तो यहां पर पहले पेंसिल रखिएगा तिर्चायक लाइन कीचिएगा इसके बाद ऐसे नीचे डाउन की तरह ठीक है अब हम ऊपर की देखते हैं गाइस तो नीचे का जो हम हम ऐइब्रोस के लिए रहेंगी का जो फात इस को अब को पूइंगे अगर विक पर इसको लाइन कiken के तो अपको यहां से लाइन की डौ करना है आपको यह वाला एड़्ीन की नहीं ड्रॉ करना है यह ठ connector लाइउन होता है तो बगर यहां पेंसिल कर देंगी तो अच्छ नीचे के साइड आपको ऐसे line को ले आना है, ठीक है? यहाँ पर आपको छोड़ देना है, यहाँ का light hairs होता है, तो इसको नहीं करना है, आपको हमेशा ऐसे नहीं करना है, जैसे कि हमारा eyebrows ऐसे करके, ऐसे, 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 आपको जो, co-type में नहीं बनाना, यह हमारा guys, गलत होता ह के यहां का चूर क cui हेशael से इसको छोड़के इसको पाइसको करें चौरल के तो आपको यहां के चूर्ज ह cassेAC यहां के जो आब रोजब जब हैसे रहीं अग्याट सी अहला जरी IoT करते हुप आं भाना है क्या ऑचिर देन यहां से आपको नीजे के साइड आ खिस तो आपको और ऊफिला करना आप ऐसे ही देख तो अब हम देखते हैं कि हमारा स्टाइन प्टाइट बना दियूं आइस आपको समझने में थोड़ा असानी हो गाल समझने में गयुशन सब्सक्राद गंते हमारे नोज नेवराइं समनय प्लाइद में सरन च्बी हमारे नोज करते हुआ यार्ट के पास हमारे नोज को क्रास अर्श के पास एक Candia पैंट ठाइप्ट फटि में नीज को से बीडिगरी होता है तो हमारे चाहिए styl तीन चीजों को ध्यान में रख लें कि हमारा first है, ये second point है ये third point है, तो guys जब भी आप first point पर ये start point की eyebrows बनाएं, तो सबसे पहले मैं आपको ऊपर के बता देती हूं, तो ये जो ऊपर का भाग है guys, तो आप इसमें से ये जो हमारे hairs हैं, आपको इसमें से hairs को नई clean करना है, ध्यार देखिए यहां पर एक भी हेर्स नहीं निकलने क्योंकि हमारा आर्च का हेर्स निकल गया तो हमारा आइब्रोस खराब हो जाएगा नीचे के तरफ तो आपको बस यह क्लीन करना है फोर हेड़ अवाले एरिया को तो गैस अब हमें नीचे से अब आइब्रोस की सेप कैस हो जाता है ठीक है तो यहां पर गईस आपको हेर्स को बिल्कुल भी नहीं निकालने क्योंकि तेकनेश को अपको कम नहीं करना है अगर यह पतला हो गया गाइस तो हमारा आ यह उप एस जो हमारो एक यह हेर्स यहां पर नीचे आप उसको और यह करेंगा ठीक है एंड फिर आप एर इसके अंदर बिलकुल मत निकालेगा ने तो यह मर पतला हो जाएगा एंड गैस आइसे क्लीन करते हुए आपको यहां पर आर्च के पास आ जाना ठीक है तो गाइस तो गाइस ज़स्ट यह हमारे आर्च के नीचे यहीं पर हमारा ज्यादा हे paved ही होता है और यहीं पर हमें सेप देना होता है ऐसे रांड में ठीक है तो यहां के आपको हैर्थ को बिल्कुल ध्यान में रखके 1-1 करके निकालेगा अगर आप विगिन रिलस हो तो बस जह के जहां दिने के लिए इनको भी नहीं निकालना है बस सेप देने के लिए जो हमारे extra hair से बस आप उसको नीचे वाले को निकालेगा बाकि इसकी जो length होती है guys इसकी लंबाई कम हो जाएगी अगर आप यहां के hairs निकाल दीए तो ठीक है guys तो आपको समझ आ गया हुगा कि हमें eyebrows को कहां कहां से hairs को clean करने ठीक है तो guys जब भी आप eyebrow pencil यूज करने तो आप हलके pencil का यूज करें जिससे आपकी जो eyebrow होगी guys वह बिल्कुल नेचुरल दिखेगी और dark pencil तो बिल्कुल आप मत यूज कीजिएगा क्यों dark pencil लगाने से guys जो हमारे eyebrow बनावटी टाइप की थोड़ी दिखती है और guys आप shape के अनुसार eyebrows eyebrows को अपना shape दीजिए face की यानि चाहरे के अनुसार eyebrows को guys आप shape देंगे तो आपका face का look guys बिल्कुल attractive दिखेगा